हेलो गाइज वेलकम टू आर यूटूब चैनल तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं ब्लैक वीडियो 2021 मुवी को एक्स्प्लेइन करूँगा चलिए बीना किछी देरी के वीडियो को अब शुरू कर लेते हैं मुवी के शुरू होते ही हमें 1995 का समय दिखाया जाता है जहां एक बच्ची साइकल से अपने घर जा रही होती है जिसके बाद हमें एक और छोटी बच्ची दिखाया जाती है चोटी बच्ची का नाम होता है ये लेना और बड़ी बच्ची का नाम नताशा होता है दोनों साथ होते हैं तब यह लेना गिर जाती है और उससे चूट लग जाती है और वह रों नहीं लगती है तब उसकी माँ आती है और उससे चुप करवाती है और और कह दिये कि जितना दर्द होगा अतनी श्टॉंग बनोगी, फिर उन में थोड़ी देर बात चीत होती है, जिसके बाद वो लोग डीनर के लिए अंदर चले जाते हैं, जब वो लोग डीनर के लिए बैठते हैं तब उनके पापा आते हैं, और उनके मदर उसे पूछती है क कितन टाइम है हमारे पास तो वो कहते हैं कि बस आदा गंटा फिर जाकर वो आदमी बच्चियों से कहता है कि हम लगवे पिक्णिंग में चलेंगे फिर सब लोग जल्दी निकलने के लिए तयारी करने लगते हैं उनकी पैरेंट्स साथ में गंज भी ले लेते हैं फिर कार में मदर की इंस्ट्रक्शन से प्लेन चलाने लगती है उसके पापा बाहर सबको शूट करते हुए भागते भागते दोड़कर प्लेन के विंग में लटक जाते हैं वह चारों वहां से भागने में काम्याब हो जाते हैं फिर अगली सुबह वो लोग क्यूबा पहुंचते हैं और पहुंचते ही कुछ लोग आकर उनकी मदर की ट्रीटमेंट करने लगते हैं फिर उनसे मिलने वहां एक आदमी आता है जिसका नाम ड्रैक आफ होता है तब हमें पता चलता है कि जो आदमी उन बच्चियों का फादर बना था वो एक एजेंट है जिसका नाम रेड गाडि है और इन सब के पीछे वो ड्रैक ओफ ही है जो रेड रून चला रहा है ड्रैक उनको ट्रेणिंग दे कर एजेंट्स बनाना चाहता है और फिर उनसे अपने गैर कानूनी काम करवाता फिर हमें 21 साल बात का सीन दिखाया जाता है जानता सब बड़ी हो चुकी है यह टाइम लोस उसे वहाँ पकड़ नहीं पाते क्योंकि नतासा तो उस बिल्डिंग में थी ही नहीं वहाँ तो बस उसका ट्राकर था जिसका पीछा करते हुए वो लोग वहाँ आये थे नतासा तो कहीं और किसी बोट पे थी फिरा में मोरोको का सीन दिखाया जाता है जहां कुछ ब् क्यमिकल गैस प्रेक के बाद ऐसा लगता है कि उस एजेंट की मेमोरी वापस आ गई हो और वह उस लेड़ी को पहचानने लगती है और कहती है यह मुझसे क्या हो गया तो वह लेड़ी कहती है कि बाक्यों को बचाओ इतना कहते ही वह लेड़ी मर जाती है जिसके बाद वह एक tracker निकाल का fake देती है और वो उस parcel को लेकर वहाँ से भाग जाती है जिसमें वो rate gas थी तो उसके बाकी के साथियों को पता चल जाता है कि वो अब ड्रेकशन के कंट्रोल से बाहर आचुकी है और ये बात वो ड्रेकशन को बता देती है और Task Master प्रोटोकॉल को एक्टिवेट करने की परमीशन मांगती है उधर टास्क मास्टर बैटकर अवेंजर्स की फाइट देख रहा होता है और देखने से ऐसा लग रहा था कि टास्क मास्टर कोई रोबोट है फिर हमें नताशा को दिखाया जाता है वो जंगल के बीच अपने हाइ देता है और उसे एक बॉक्स भी देता है जो कि उसके पिछले हाइड आउट से मिला था उस बॉक्स में ये लेना का भेजा हुआ वो गैस कैप्स्यूल था रात को नताशा का जेनरेटर बंद पर जाता है तो वह पेट्रोल देने के लिए कार लेकर निकल जाती है लेकिन र भाग जाती है उस केपस्यूल के साथ एक फोटो भी थी जो कि नताशा और येलेना की बच्पन की फोटो थी फिर हमें बुड़ापेस्ट का सीन दिखाया जाता है नताशा अपने पुराने हाइड आउट में जाती है जहां उसकी और येलेना के बीच लडाई हो जाती है क् कि वो ड्रेकॉफ के पास उसे अकेला छोड़कर चली गई थी लडाई खत्म होने के बाद येलेना बताती है कि जो चीज उसने भेजी थी वो एक्चुली ड्रेकॉफ के माइंड कंट्रोल का एंटिटोड है येलेना ने इसे नताशा के पास इसलिए भिज़ा था ताकि वो ड्रेकॉफ को बॉम धमाके से मारा था और रेड रूम बंध हो चुका है तो येलेना कहती है कि क्या तुमने बॉडी चेक किया था तो नताशा कहती है कि बॉम के धमाके के बाद चेक करने के लिए कोई बॉडी बची ही नहीं थी फिर अचानक से उनके अपार्टमें में ध हमां का होता है यह अटैक ब्लैक विडोस का था तो ये रेना घर में लगे ट्रैप बॉम्स को एक्टिवेट कर देती है जिसके बाद दोनों बहने वहां से ब्लैक वीडो को चखमा देकर भागने लगती है फिर दोनों एक पाइप से लटक के दूसरी बिल्डिंग में जा रह कर देता है यह देखकर नताशा को ये रेनक पर यकीन हो जाता है कि ड्रेकॉप अब तक जिन्दा है उसके बाद वो लोग पाइक लेकर भागने लगते हैं तो टास्ट मास्टर एक बड़ी सी गाड़े लेकर उनका पीछा करने लगता है फिर भागते भागते उनकी बाइक दीवा से टकरा जाती है तो वो लोग एक बंदे को गन दिखा कर उसकी कार ले लेते हैं फिर ये लेना एक वीड़ी को कार के डोर से बड़े ही स्टाइल में नोकाउट कर देती है लेकिन फिर टास्ट मास्टर एक्सप्लोजन वाला एरो मार के कार को उड़ा देता है और उ लेना नताशा को बताती है कि किस तरह आज भी ड्रेक ओफ रेड रूम चला रहा है और पूरी दुन्या में लड़कियों के जरीए आतंख फैला रहा है ये सब सुनके नताशा रेड रूम को खतम करने का फैसला करती है लेकिन उन दोनों को ये पता ही नहीं था कि आगिर ड की को रेड रूम ले जाया जाता है तो उन्हें बिहोश कर दिया जाता है फिर उन्हें रेड गार्डियन यानिकी एलेक्सी की याद आती है जो कि बच्पन में उनका बाप बने का नाटक किया था जो कि ड्रेक ओफ का खास आदमी भी था तो शायद उसे पता होगा लेकिन एलेक्सी तो इस वक्त जेल में था तो दोनों हेलिकॉप्टर लेकर चले जाती है उसे जेल से निकालें जेल में गार्ड से बहुत फाइट करके बहुत मुश्किल से उसे वहां से निकाल देती है फिर जब नतासा उसे पूछती है कि ड्रेक ओफ कहां मिलेगा तो एलेक्सी बताता है कि उसकी और ड्रेकॉफ के लड़ाई हो गई थी, जिसके बाद वहां से ड्रेकॉफ ने उसे उमर कैद करवा दिया, और अभी उसे रेट रूम के बारे में कुछ भी नहीं पता, लेकिन वह बताता है कि मिलेना जोकी उसकी मदर बनी थी, वो अब भी ड्रेकॉफ के लिए काम करती है तो शायद उसे रेड रूम के लोकेशन के बारे में पता होगा तो तीनों चले जाते हैं मेलेना के पास जहां मेलेना अपने माइन कंट्रोल टेक्नलोजी को एनिमल्स पर टेस्ट कर रही थी उनके वहां पर आने पर मेलेना पहले तो अच्छे से उनका स्वा फैमली बन कर रहते थे जिससे सब लोग थोड़ा इमोशनल हो जाते हैं हाला कि सब को पदा था कि उनकी फैमली फेक है फिर भी जब नताशा मेलेना से कहती है कि वह अब तक उसकी दी हुई सीख के वज़े से जिंदा है तो इस बात से मेलेना का भी दिल पिखल जाता है और फिर मेलेना नताशा को बताती है कि रेड रूम का लोकेशन कहा है और उसमें लैंडिंग कैसे करना है और किस तरह ड्रेकॉफ तक पहुँचना है उनके पास सिर्फ एक ही वार्लेस इयरफोन का सेट था इसलिए उसने एक यलेना के कान में डाल दी थी और एक मेलेना के पास अचा है और इधर यह लोग ऑपरेशन करके यलेना के सर पे वापस वह कंट्रोलिंग वाला केमिकल डालने वाले थे लेकिन सही टाइम पे मिलेना उसे इयरफोन से कॉंटेक्ट करती है और बताती है कि उसके पॉकेट में चाकू है फिर यलेना अपने आपको छुड़ा कर उन डॉक्टर्स को नोकाउट कर देती है मिलेना बताती है कि माइन कंट्रोल केमिकल एंटी टोड्स नीचे कहीं पर कोल्ड स्टोरेज पर रखे हैं और उसे ही उसका यूज करके उन सारी ब्लेक वीडियो को ड्रेकव के कंट्रोल से फ्री करना है और इधर ड्रेकव नताश से अपनी बेटी को माइन कंट्रोल करके अपनी लिए काम करवा रहा है यह सब बताने के बाद फिर ड्रेकव टास्मास्टर को मिलेना और एलेक्सिय को पकड़ने के लिए नीचे भेज देता है जिसका फायदा उठाकर नताशा ड्रेकव को मारने की कोशिश करती है बट मार नहीं पाती क्योंकि ड्रेकव ने सारी वीडियो पर फेरेमेनल लॉक लगाया है मतलब जब तक वो उसकी स्मेल सूंग पाएंगी तब तक उसे मार नहीं पाएंगी ये बात नताशा को मिलेना यहां आने से पहले ही बता चुकी थी नताशा तो बस उसके सारे डेटाबेस औ बारे में जानने के लिए रुकी थी फिर जैसे ही ड्रेकव ओवर कॉन्फिडेंट होकर अपने सारे राज खोल देता है नताशा अपने नाक का नस तोड़ देती है और उसके फेरमेनल लोग से फ्री हो जाती है इधर टास्ट मास्टर और एलेक्सी के बीच के फाइट में हार रहा होता है लेकिन तभी इलेना आकर टास्ट मास्टर को गूमा कर केज में डाल देती है और दूसरी तरफ मेलेना फ्लाइंग रेड रूम का एक इंजन ब्लास्ट कर देती है और अब उन्हें क्रैस डेंडिंग करनी होगी इधर नताशा ड्रेकव को अल्मोस्ट मारी चुकी थी लेकिन तभी वहां ब्लैक वीडोस आ जाती है और ड्रेकव वहां से भाग जाता है फिर होता है नताशा वर्सेस 15 ब्लैक वीडोस जिसा कॉंक्लूजन पॉस करके आप कमेंट बॉक्स पर लिख सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं अब जिसा कॉंक्लूजन ओवियसल है कि अब हम क्या करें तो नताशा उन्हें कहती है कि यहां से बहुत दूर चली जाओ जो मन करें वो करो फिर धामा का बढ़ने लगता है सब लोग वहां से निकल रहे होते हैं लेकिन नताशा वहां रुक कर रेड रूम की सारी लड़कियों का डाटा ट्रांसफर करके अप जसे ड्रेकव और उसके आदमे जल कर मर जाते हैं और यहलेन नीचे गिने लगती है तो नताशा उसके पीछे पैरचूट लेकर अपिर यहलेवना को पहना देती है फिर नताशा को चोड़कर टास्ट मास्र के तरप चली जाती है और उसके साथ अरे इरियल फाइट कर ते पर अब वो भी फ्री हो जाती है और तब नताशा उसे अपनी गलती की माफी मांगती है फिर एलेक्सी मेलेना नताशा और येलेना एक हो जाते हैं अपने उस फेक परिवार को असली मानकर एक दूसरे के गले लगते हैं फिर नताशा वो चिप और एंटी टोड येलेना को दे सब को अरेश्ट करने के लिए लेकिन उसी वक्त रेड रूम की ब्लैक विडोस जीने थोड़ी दिर पहले नताशा ने बचाया था वहां एक प्लेन लेकर आ जाती है ताकि वह नताशा और बाकी सब को वहां से निकाल सके लेकिन नताशा उनके साथ नहीं जाती क्योंकि उसे क विंजट लेकर अंडरग्राउंड पिजन जाती है अपने उन अवेंजर्स दोस्तों को बचाने जिरोंने सकूव्य कानून तोड़ा था मुवी के पोस्ट्रेट सीन में हमें 2023 का सीन दिखाया जाता है यानिकि अवेंजर्स एंड गेम के बात कर टाम लैन दिखाया जाता है यहाँ यलेना उस ग्रेव में आती है जो कि नताशा के याद में बनाया गया था लेकिन यलेना को तो यह नहीं पता था कि नताशा के देथ कैसी हुई थी और वो इसे ही उसके रियल ग्रेव समझ रही थी यलेना से वहाँ एक लेडी मिलने आती है जिसका नाम वैलेंटीना होता है वो यह लेना को जूट कहती है कि उसकी बहन की मौत की जिम्मदार हौकाई है और वो उसे मारने का कॉंट्रैक्ट देती है और इसके साथ ये मूवी यही पर खतम हो जाती है I hope आपको मेरी explanation अच्छी लगी हो और वीडियो पसंद आई हो तिल देन बेहपी बेसेफ और थैंक्स वर वाचिंग